Welcome back दोस्तों। जैसे कि आप सभी जानते हैं, मैं आपका दोस्त ऋषि चोपड़े आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे, जिसका नाम है Agri Gradeup. जैसे कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, हम इस पूरी वीडियो में जैसे कि मैं एक एक पार्ट डाल रहा हूँ, वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू, हम दोनों इसमें कवर करेंगे दोस्तों। तो एक एक वीडियो मैं अपने अपने तरीके से जो आपको समझ में आए ऐसे डालने की कोशिश कर रहा हूँ। तो कृपया आप इसका ज़रूर फ़ायदा उठाइए, यह मैं आपसे विनती कर रहा हूँ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम आज का सेशन भी शुरू करते हैं। जैसे कि हम लास्ट वीडियो में देखा हिस्ट्री ऑफ Agriculture, तो अभी हम इसी इस वीडियो में हिस्ट्री ऑफ Agriculture आगे पढ़ते हैं दोस्तों। इससे पहले कि मैं आपको बता दूं, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर और इंस्टाग्राम आईडी मैंने यहाँ पे दे चुका है। तो जैसे भी आपको कोई समस्या या दिक्कत आए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं बेझिझक। मैं अपने तरीके से जैसे भी हो जल्द से जल्द आपके उस समस्या का सलाह और सुझाव देने का प्रयत्न करूँगा। तो लेट्स बिगिन दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, आज जो है हम I A R I, I C A R, I R R and CIMITI आज पढ़ेंगे। तो आई ए आर आई इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, आई सी आर का इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, कौन, कौन किस किसकी रॉयल्टी में हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ, ये सब आज हम देखेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम देखते हैं firstly I A R I, Imperial Agricultural Research Institute. इसे दोस्तों पहले Imperial Agricultural Research Research Institute ऐसा कहा गया था दोस्तों, जिसका इस्टेब्लिशमेंट 1905 मीन्स 1905 में हुआ था। वो इस्टेब्लिश कहाँ हुआ था दोस्तों? तो वह इस्टेब्लिश हुआ था Pusa. At that time मैं मीन्स वहाँ जब वो इस्टेब्लिशमेंट हुआ तो वो बंगाल में था, मगर अब प्रेजेंटली वो बिहार में, under the under the viceroyalty of Lord Curzon. ये दो ये देखिए दोस्तों, जो लॉर्ड कर्जन है इनकी वाइसरॉयल्टी में इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई। ये देखो, ये दे, ये के दे, ये देखिए दोस्तों, ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसलिए आप इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं। कब इस्टेब्लिशमेंट हुई? 1905। कहाँ पे? पूसा।
At that time Bengal but presently in Bihar. और किसके वा, किसकी वायसरॉलिटी में हुआ? लॉर्ड कर्जन के दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, in nineteen thirty in nineteen thirty four building were damage due to the earthquake. जब नाइन जब 1934 में अर्थक्वेक हुआ, मत, मतलब भूकंप हुआ, तो उसकी जो बिल्डिंग है वो डैमेज हो गई थी पूरी तरह तरीके से दोस्तों। तो 1936 में I A R I was transform to Pusa road New Delhi. तो जब अर्थक्वेक हुआ था 1934 में, तो उसकी वजह से आई ए आर आई जो ट्रांसफॉर्म कर दिया गया न्यू दिल्ली। ये भी याद रखिए दोस्तों, आफ्टर the independence जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ तो जो इंपेरियल Agriculture रिसर्च इंस्टीट्यूट है, तो जो इंपेरियल वर्ड है उसे ट्रांसफॉर्म कर दिया गया, सब्सटीट्यूट कर दिया गया इंडियन की जगह। तो आज हम इसे इंडियन Agriculture रिसर्च इंस्टीट्यूट के नाम से जानते हैं दोस्तों, Indian agriculture research institute after the independence. आगे जो पहले जो नाम था वो था imperial agricultural research institute. After the independence it is substituted by imperial to Indian. So today we called Indian agricultural research institute. ध्यान से देखिए दोस्तों, अब लास्ट पॉइंट देखते हैं। In 1958 I A R I was given the status of deemed university. देखिए दोस्त-, दोस्तों, जब उन्नीस सौ अट्ठान-, अट्ठावन में आई ए आर आई मतलब इंडियन Agriculture रिसर्च इंस्टीट्यूट उसे एक स्टेटस मिला डीम यूनिवर्सिटी का। वो, वो किसके थ्रू मिलता है दोस्तों? यूजीसी। यूजीसी का जो फुल फॉर्म है दोस्तों वो है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। जो आई ए आर, जो आई ए आर आई को स्टेटस मिला डीम यूनिवर्सिटी का, वो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के थ्रू मिला दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये सारी बातें आपको ध्यान में नहीं रखनी, मगर कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो आपको ध्यान में रखनी है। जैसे कि पहले था कि इंपेरियल Agriculture रिसर्च इंस्टीट्यूट, उसकी इस्टेब्लिशमेंट 1905 में, वो पहले पूसा यानी at that time Bengal but presently in Bihar. और अगर आप ध्यान में रख सकते हैं दोस्तों कि वाइसरॉलिटी ऑफ लॉर्ड कर्जन, तो ये बहुत अच्छी बात है दोस्तों, ये ध्यान में रखिए। अभी जो है वो न्यू दिल्ली में है, कब इस्टेब्लिशमेंट हुआ वो ध्यान में रखिए दोस्तों। ये बहुत सारी बातें हैं दोस्तों जो आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि जो M C R, I C R और एनी, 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 एनीवेयर, एनीवेयर दोस्तों, जब भी Agriculture की एग्ज़ाम होंगी तो बड़ी-बड़ी नहीं दोस्तों, सिली सिली जो भी सिली सिली पॉइंट है वो हमें पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों आपको ये ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो I hope दोस्तों कि आपको ये समझ में आ गया होगा आई आर आई मतलब। अभी देखते हैं दोस्तों आगे आई सी ए आर।
The Royal Commission Agriculture, the Royal Commission Agriculture was constituted in 1926 under the viceroyalty of Lord Lithgow. ये देखिए दोस्तों, जो आईसीआर है वो रॉयल कमीशन Agriculture वो कब इस्टेब्लिशमेंट हुआ? उसे, उसे पहले रॉयल कमीशन ऑफ Agriculture कहा गया था, उसके नाम से वो इस्टेब्लिशमेंट हुआ कब? 1926 में। और किसकी, और किसकी वाइसरॉल्टी में? लॉर्ड लिथगो। ये देखिए दोस्तों, लॉर्ड लिथगो, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अभी देखिए दोस्तों, जो हमने I R I पढ़ा, वो I R I किसकी वाइसरॉल्टी में हुआ? लॉर्ड कर्जन। और आई सी आर किसकी, किसकी वाइसरॉल्टी में हुआ? लॉर्ड लिथगो। ये दोनों बातें डिफरेंट है दोस्तों, ये आप ध्यान में ज़रूर रखिए। आगे का पॉइंट देखते हैं दोस्तों। On the recommendation of Royal Commission report of 1928 the Imperial Council of Research was establish. देखिए दोस्तों, जो रिकमेंडेशन he Royal Commission of report of twenty of 1928 की जो कमीशन की जो रिकमेंडेशन थी दोस्तों, उसकी वजह से जो इम्पेरियल, उसका जो नेम है वो Imperial Council of Research of establishment, उसकी जो इस्टेब्लिशमेंट हुई थी दोस्तों वो 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी दोस्तों। ये ध्यान में रखिए दोस्तों, क्योंकि ये डेट जो है वो बाकी वो, वो जो डेट है दोस्तों वो बहुत सारे एग्ज़ाम में पूछी जाती है और हम जो है वो डेट ही ध्यान में नहीं रख पाते। तो इसलिए दोस्तों इसे नोट डाउन कर लीजिए या स्क्रीनशॉट मार लीजिए, जैसे कि आप बाद में नोट डाउन कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट देखिए दोस्तों, it was registered as the society under the Societies Registration Act. इसकी, इसका जो रजिस्टर हुआ था दोस्तों, इसका जो रजिस्ट्रेशन हुआ था वो किस एक्ट के थ्रू हुआ था? वो एक्ट था, था दोस्तों 1860। ध्यान में रखिए दोस्तों, जो इंडियन जो सोसाइटी रजिस्टर्ड एक्ट था वो दोस्तों, जो सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 इसके थ्रू वो रजिस्टर हुआ था दोस्तों, ये ध्यान में रखिए। फोर्थ और पॉइंट देखते हुए दोस्तों, जो ये overall Imperial Council of Agricultural Research है दोस्तों, उसके फर्स्ट प्रेसिडेंट ये बहुत बड़ा है दोस्तों, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि बड़ा मतलब ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इसे ध्यान में रखिए दोस्तों। ये जो फोर्थ पॉइंट मैं बता रहा हूँ अभी, फर्स्ट प्रेसिडेंट है मोहम्मद हबीबुल्लाह, ये ध्यान में रखिए दोस्तों, क्योंकि यह क्वेश्चन बहुत बार M C R, I C R और एनी, एनी कोई भी एग्ज़ाम हो दोस्तों, कोई भी एग्ज़ाम हो Agriculture से रिलेटेड, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसे ध्यान से देखिए। फर्स्ट प्रेसिडेंट जो है वो है मोहम्मद हबीबुल्लाह एंड सेक्रेटरी है वो है यस ए हैदरी। ये ध्यान में रखिए दोस्तों, सेक्रेटरी कौन है? S A Haidari and first president जो है वो है मोहम्मद हबीबुल्लाह। ये दोनों बातें सेक्रेटरी और फर्स्ट प्रेसिडेंट ये ये दोनों डिफरेंट है दोस्तों, इसलिए आप कंफ्यूज ना हो।
फिफ्थ पॉइंट जो है, in March 1946 name change. जैसे कि हमने पहले देखा कि जैसे ही आई ए आर आई का जो नेम है वो आफ्टर इंडिपेंडेंस चेंज कर दिया गया था। कैसे? इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट ऐसे चेंज हुआ था दोस्तों। और पहले उसका नाम क्या था? इंपीरियल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो वैसे ही आई सी ए आर का जो नेम है वो भी वो भी चेंज कर दिया गया है। कब? 1946 में। Imperial council of agriculture research वो वो इन, जो इम्पीरियल है वो सब्सटीट्यूट कर दिया गया इंडियन की जगह। तो अब हम जिसे जानते हैं वो है Indian council of agricultural research. ये कब सब्सटीट्यूट हुआ दोस्तों? 1946। ये ध्यान में रखिए दोस्तों, क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। और उसकी जो प्रेस और किसकी प्रेसिडेंटशिप में हुआ दोस्तों? जोगेंद्र सिंह। अगर ये आपको पूछा गया कि आई सी ए आर का जो नेम है वो चेंज कब हुआ और किसकी प्रेसिडेंटशिप में हुआ, तो आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, मार्च 1946 में ये चेंज हुआ और जोगेंद्र सिंह की प्रेसिडेंटशिप में हुआ। ये ध्यान में देखिए दोस्त, ये ध्यान में रखिए दोस्तों। लास्ट वन पॉइंट देखिए दोस्तों, in 1966 ICAR was reconstituted into full autonomous body and is first director general. देखिए दोस्तों, जो आई सी ए आर है उस, उस, उसको रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया गया फुल ऑटोनॉमस बॉडी में, फुल ऑटोनॉमस बॉडी में। और कब दोस्तों? 1966। ये ध्यान में रखिए दोस्तों। और जो उसके जो फर्स्ट, फर्स्ट डायरेक्टर जनरल यानी चीफ एग्जीक्यूटिव होते हैं वो थे डॉक्टर बी पी पाल। ये ध्यान में रखिए दोस्तों, क्योंकि इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि आई सी ए आर के फर्स्ट डायरेक्टर जनरल कौन थे? वो थे डॉक्टर बी पी पाल। देखिए दोस्तों, ये जो बातें हैं ये सिली सिली है जो हम ध्यान में नहीं रखते और वही एग्ज़ाम में आती है। इसलिए मैं दोस्तों बार-बार आपसे कह रहा हूँ कि आप जो ये बातें हैं वो नोट डाउन कर लीजिए, उसे अंडरलाइन कर दीजिए, क्योंकि यही बातें आपको ध्यान में रखनी है। देखिए दोस्तों, जो डायरेक्टर जनरल थे फर्स्ट वो है डॉक्टर बी पी पाल, किसके? आई सी ए आर के। I hope you understand दोस्तों। तो हम आगे बढ़ते हैं। अभी हमारा टॉपिक है दोस्तों सिमिटी एंड I R R. तो देखिए दोस्तों, जो सिमिटी वर्ड है वो मैक्सिकन वर्ड है, वो मैक्सिकन वर्ड है। उसका जो मीनिंग होता है, उसका मीनिंग ये है दोस्तों कि international centre of maize and wheat improvement. देखिए दोस्तों, जो सिमिटी वर्ड है वो मैक्सिकन है और उसका जो मीनिंग है वो है international centre for maize and wheat improvement at Mexico.
कब और इसकी जो इस्टेब्लिश, देखिए दोस्तों ये जो सिमिटी है, I R I, वो इंटरनेशनल बॉडी है और इंटरनेशनल बॉडी का हमें कुछ काम नहीं, उसका सिर्फ जो फुल फॉर्म है वो और उसकी इस्टेब्लिशमेंट यही ध्यान में रखनी होती है, बाकी कुछ नहीं। इसलिए मैं आपको यही बता रहा कि जो मैक्स, जो सिमिटी है उसका मैक्सिकन वर्ड का मीनिंग है international centre for maize and wheat improvement at Mexico. ये उसका कॉन्स्टिट्यूशन है दोस्तों। और जो वो कॉन्स्टिट्यूट कब हुआ, उसकी स्थापना कब हुई, वो है 1966। देखिए दोस्तों ध्यान से, कुछ भी कन्फ्यूजन होने की बात नहीं है। Indian centre for maize and wheat improvement, इसका मैक्सिकन वर्ड है सिमिटी और सिमिटी का ही जो मीनिंग है वो है international centre for maize and wheat improvement at Mexico. 1966 में उसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई। तो देखिए दोस्तों हम आगे चलते हैं। I R R, इसका मतलब है दोस्तों, इसका फुल फॉर्म जो है international rice research institute, international rice research institute कब वो कहाँ पे है दोस्तों, तो वो है मनीला फिलीपींस, वहाँ पे है दोस्तों। और उसकी जो इस्टेब्लिशमेंट हुई वो है 1960 में दोस्तों, 1960 में उसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमने आज में क्या देखा दोस्तों कि I R I, I R I मतलब क्या, इंपीरियल Agriculture रिसर्च इंस्टीट्यूट उसे पहले कहा गया था, उसका बाद में कब रिकंस्टिट्यूट हुआ, किसकी वाइसरॉल्टी में हुआ, कब हुआ, किसकी प्रेसिडेंटशिप में हुआ, ये हमने सारी बातें देखी दोस्तों। कन्फ्यूजन होने की कोई बात नहीं दोस्तों, आपको अगर कंफ्यूज हुआ तो आप फिर से वीडियो बैक लेके फिर से नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि यह बातें बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आपके एम सी आर हो, आई सी आर हो, बैंकिंग हो और एनी एग्ज़ाम हो रिलेटेड टू the agriculture, यह मेन बातें है दोस्तों, इसलिए आपको इसे ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। Thank you so much friends for watching my video. और आपको अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हो सके तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे मेरा इंस्टाग्राम आईडी दिया हुआ है, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी दे चुका हूँ, दिया हुआ है। अगर आपको कोई भी समस्या आए तो दोस्तों प्लीज़ कॉन्टैक्ट मी, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि मैं आपकी समस्या का समाधान अवश्य करूँगा। इसलिए thank you so much.